नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel trade with Ronik. चलिए दोस्तों, इसकी शुरुआत करते हैं। आज का जो शेयर है वह on mobile on mobile global limited के बारे में बात करने से पहले अगर अभी तक आपने अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को बजाना बिल्कुल ना भूलिए। तो दोस्तों आज उनतीस दिसंबर और सुबह के ग्यारह बज रहा है, लाइव मार्केट ओपन है और अब मुझे लगता है ऑन मोबाइल के अंदर जो मूवमेंट बन रहा है, मुझे लगता है यहाँ से जो गिरावट थी उसकी खत्म हो चुकी है। अब यहाँ से अब जो ट्रेंड आएगा, जो मैं टारगेट देने वाला हूँ वो डेफिनेटली हिट होंगे दस से पंद्रह दिन में। तो आपको क्या करना है, कैपिटल के साथ अपने कैपिटल को ग्रोथ के लिए लगाना है और अपने कैपिटल को सही समय पे लॉस से बचाना है। तो बेसिकली चलते हैं, वीडियो पूरा देखिए, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए। तो देखिए मैंने ऑन मोबाइल की वेबसाइट ओपन कर ली है। तो बेसिकली ऑन मोबाइल के ऊपर पहले मैंने कॉल दिया था, पहले भी मेरे सारे टारगेट हिट हुए थे। तो आप देखते हैं ऑन मोबाइल के अंदर चल क्या रहा था। ऑन मोबाइल के अंदर तो बेसिकली कंपनी क्या करती है, कंपनी क्या है, कंपनी गेमिंग सेक्टर की है, ठीक है ना। कंपनी क्या करती है, गेमिंग बनाती है। आप देख सकते हैं कंपनी का, ये देख सकते हैं आप किस तरह से डिजाइन है इसका कंपनी का। तो गेमिंग सेक्टर की कंपनी है, तो गेमिंग बनाने का काम है कंपनी का, ठीक है ना। और ये चैलेंजेस अरीना बनते हैं उनका भी काम करती है। वीडियो एडिटिंग, वीडियो एडिटिंग का सॉफ्टवेयर बनाती है, ट्यून्स बनाती है कंपनी, कंटेंट जो होता है कांस्टेंट होता है उनका भी काम करती है, कंस्टेंट होते हैं, ठीक है ना। बेसिकली, बेसिकली कंपनी का काम क्या है, वीडियो और उसका क्या बोलते हैं, गेम की मोबाइल का ऐप का आप देख सकते हैं ना, एंड्रॉयड ऐप्स बनाने का, यानी एंड्रॉयड गेम मोबाइल जो ऐप्स होते हैं उनका डिज़ाइन कंपनी ऑन मोबाइल करती है। तो कंपनी का डे बाय डे देख सकते हैं आप, जितने भी एंड्रॉयड फॉर्म है तो उनमें बेसिकली गेमिंग का, हर कोई गेमिंग को लेकर चलते हैं। तो गेमिंग का तो सबसे ज़्यादा ट्रेंड चल रहा है। तो गेमिंग के हिसाब से कंपनी का आने वाले टाइम पे फ्यूचर काफ़ी अच्छा है और आने वाले टाइम पे और तेज़ी से गेमिंग का डिमांड बढ़ रही है। जिस तरह से गेमिंग की डिमांड बढ़ रही है इस इंडिया के अंदर, तो वैसे वैसे ऑन मोबाइल का उनका वेंचर भी बढ़ेगा, उनका प्रोजेक्ट भी बढ़ेगी, उनके अर्निंग भी बढ़ेगी। अब चलते हैं ऑन मोबाइल के अंदर चल क्या रहा वो समझते हैं। तो कंपनी कब से है, सत्ताईस सितंबर दो हज़ार बीस से कंपनी है। तो बेसिकली ऑन मोबाइल अभी जो अभी करंट में ट्रेड कर रहा है वो zero point forty three percent गिरावट के साथ काम कर रहा है इस टाइम पे। टेलीकम्युनिकेशन की कंपनी है। तो बेसिकली ऑन मोबाइल के अंदर चल क्या रहा वो समझते हैं। तो आज ये ओपन आता है एक सौ तीन रुपये पाँच पैसे का, हाई मारा एक सौ पाँच पे नब्बे पैसे का, लो मारा एक सौ दो रुपये पचपन पैसे का, फिफ्टी टू हाई एक सौ चौवन रुपये चालीस पैसे का, फिफ्टी टू लो है इक्यावन रुपये तीस पैसे का। पाँच दिन में अभी तक इसने हमारे को जीरो तीन पॉइंट चौवन परसेंट रिटर्न दिया पॉजिटिव में। वन मंथ के अंदर अभी तक three point twenty three percent return दिया पॉजिटिव में। सिक्स मंथ के अंदर माइनस में छः percent six point ninety one percent return दिया। ईयर टू डेट के अंदर अभी तक इसने पचपन परसेंट रिटर्न दिया पॉजिटिव में। अब इसके अंदर चल देखते हैं और क्या चल रहा है। तो इसके अंदर देखते हैं हमारा, पहले इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न देख लेते हैं इसकी। तो ये मैंने moneycontrol की साइड पर आ चुका हूँ मैं इसकी। तो moneycontrol की साइड पर अपन को देखना क्या है, शेयर होल्डिंग पैटर्न। देखिए इसमें भी एनालाइजर हमें बोला हंड्रेड परसेंट बाय करने के लिए। तो देखिए इसके अंदर प्रमोटर की होल्डिंग है forty eight point thirty five, public की होल्डिंग है इक्यावन पॉइंट पैंतालीस परसेंट। तो पब्लिक और promoter F I D S की किसी की होल्डिंग नहीं है। तो बेसिकली क्या है, इन्होंने प्रमोटर ने अपनी होल्डिंग को डिक्रीज करा है सितंबर क्वार्टर के अंदर, आप देख सकते हैं।
अब चलते इसके थोड़ा सा फाइनेंशियली समझते थे इसका। तो nse BSE दोनों पर रजिस्टर्ड है। इसका मार्केट कैप है एक हज़ार छियानवे करोड़ रुपये का। स्टॉक पी सिक्सटी नाइन पे चल रहा है। आर ओ सी ई चल रहा है four point twenty one percent पे। R O return of equity two point zero six percent पे। बुक वैल्यू छियासठ रुपये की, बुक वैल्यू काफ़ी अच्छी है। डिविडेंड कंपनी ने दिया four one point forty four percent और कम फेस वैल्यू दस रुपये की, काफ़ी अच्छा डिविडेंड भी कंपनी पे कर रही है। कंपनी में पॉजिटिव साइन क्या है, कंपनी ने अपना कर्जा कम किया, कंपनी ऑलमोस्ट कर्जा फ्री हो चुकी है। सबसे अच्छा इंडिकेशन है किसी कंपनी में कर्जा तो कर्जे फ्री होनी चाहिए, सबसे अच्छी बात वो होती है। तो कंपनी के अब देखते हैं सितंबर के अंदर जो उनका क्वार्टर क्वार्टर टू का रिजल्ट आया था उसके बारे में थोड़ा समझते हैं। तो बेसिकली इसके अंदर क्या चला था वो देखेंगे। तो ये देखिए, मैं पहले हम लोग बीएसई के साइड में देखते हैं कि इनका क्वार्टर क्वार्टर टू का रिजल्ट था वो लैक्स में था, करोड़ में था, वो देख लेते हैं, ठीक है ना। तो इनका जो था वो था लैक्स में था। ये टोटल इनकम थी इनके छियालीस चार हज़ार छः सौ छः सौ छियासठ लाख की, ठीक है ना। जून क्वार्टर से कम थी सेल और सितंबर क्वार्टर से भी कम थी। ईयर ईयर वाइज सेल भी डाउन थी और क्वार्टर क्वार्टर वाइज भी सेल डाउन थी, ठीक है ना। इनका एक्सपेंस बढ़ा है इस क्वार्टर में, ठीक है। इनको प्रॉफिट नहीं आया। इनका ईपीएस देख लेते हैं हम लोग। तो ईपीएस का इनका जीरो पॉइंट जीरो सिक्स और जून क्वार्टर में जीरो पॉइंट एटी सेवन और सितंबर क्वार्टर में जीरो पॉइंट नाइनटीन। तो क्वार्टर क्वार्टर वाइज देखेंगे, ईयर ईयर वाइज देखेंगे तो इनकी सेल और सेल में भी गिरावट देखने को मिली है, ईपीएस में गिरावट देखने को, नेट प्रॉफिट में भी गिरावट देखने को मिली है। ये देख सकते हैं आप, जून क्वार्टर के अंदर नेट प्रॉफिट था नाइन पॉइंट सेवेंटी, वो घट के हुआ जीरो पॉइंट सिक्सटी सिक्स। और ईयर ईयर में देखें सितंबर के अंदर वन पॉइंट नाइन्टी सिक्स था, वो बढ़ घट के हुआ जीरो पॉइंट सिक्सटी सिक्स। तो जून क्वार्टर से भी देखेंगे और ईयर ईयर में देखेंगे, क्वार्टर क्वार्टर में देख तो भी इनके काफ़ी ख़राब रिजल्ट आए थे। बस सेल में थोड़ी बहुत कमी थी, बाकी सेल में एक परसेंट की कमी थी, बाकी इनका नेट प्रॉफिट ईपीएस इसलिए डाउन हुआ था, इस वजह से शेयर के अंदर गिरावट देखने को मिली क्वार्टर टू के रिजल्ट के बाद से। आपने देखा ना कि सिक्स मंथ से शेयर के अंदर मूवमेंट नहीं आई थी, ये देखिए आप, ये देखिए सिक्स मंथ से मूवमेंट नहीं थी, इस वजह से कि उसका जब क्वार्टर टू का रिजल्ट आता है उसके बाद से इसमें गिरावट आई थी। अब देखिए मैं डेली चार्ट पर ओपन कर लिया, मैंने इसका डेली चार्ट ओपन कर लिया इसका। तो डेली चार्ट पर देखते हैं कल के दिन इसमें जो ये इन्वर्टेड हैमर, इतनी बड़ी हैमर कैंडल ट्रेड हुई थी, तो इस कैंडल के बाद से इसमें गिरावट नहीं देखने वाली, अप ट्रेंडिंग मिली, क्योंकि जिस तरह से कल इसमें हैवी वॉल्यूम के साथ ट्रेड हुआ और बाकी गिरावट के बाद यानी कि पूरे यानी काफ़ी नीचे जाने का, तो हमें भी क्या करना है, अभी स्टॉप लॉस रखना है। नाइन्टी सेवन, नाइन्टी सिक्स के स्टॉप लॉस से बाय कर सकते हैं आप, 96 के स्टॉप लॉस रखिए इसके अंदर। तो यहाँ से जो पहला टारगेट आएगा, मेरा पहला टारगेट है एक सौ दस रुपये का। वो क्यों बोल रहा हूँ मैं, क्योंकि जो कैंडल है इस टेरिटरी के अंदर शेयर चल रहा है इस टाइम में, जैसे ही कवर करेगा तो ये एक सौ दस तक के लेवल पहले, पहले लेवल दिखाएगा एक सौ दस का। ये पंद्रह से बीस दिन का टारगेट दे रहा हूँ मैं आपको। अब तो पहला टारगेट यहाँ से एक सौ दस का, दूसरा टारगेट एक सौ पंद्रह का, तीसरा टारगेट एक सौ उन्नीस रुपये का। क्यों बता रहा हूँ एक सौ उन्नीस तक के टारगेट आपको? तो देखिए जो इधर कैंडल ट्रेड होगी आज के दिन में, आज के दिन भी इन्वर्टेड हैमर कैंडल ट्रेड होगी, क्योंकि जब तक क्लोजिंग होगा इसमें वॉल्यूम के साथ बाइंग आना स्टार्ट हो जाएगी। ये देखिए आज के लो से कम दो सौ, जो आज का लो है उसको लो को नहीं तोड़ रहा है, ये देखिए लो को सस्टेन कर रहा है दो सौ पचपन रुपये के दो, अ, दो सौ एक सौ दो पॉइंट पचपन पैसे का उसको ट्रेड को उसके लो को होल्ड करके चल रहा है इस टाइम पे एक सौ दो एक सौ दो रुपये पॉइंट पचपन पैसे के। तो अपन को क्या करना है, इन्वर्टेड हैमर जो कैंडल है इसका ही स्टॉप लॉस लेके चलना है, क्योंकि इसका स्टॉप लॉस है 96 का, तो हमें 96 का स्टॉप लॉस लेके चलना। और जो ये गिरावट के अब देखिए ट्रेंड जो बदल रहा है इसका, ये देखिए आरएसआई अभी भी 50 के अबव और एमएससीडी पे ब्रेकआउट आ चुका है यहाँ पे। देखिए MACD slightly up trending आ चुकी है, तो डेफिनेटली इसमें अप ट्रेंडिंग वापस आएगी। तो ऐसा क्या करना है अपन को इसमें अंदर बाय करना है। और ये अगर आज के दिन ये ड्रैगन फ्लाई डोजी भी बना रहा तो भी इसमें कल के दिन अप ट्रेंडिंग देखने को मिलेगा, क्योंकि निफ्टी गिर रहा है, इससे निफ्टी के साथ ही गिर रहा है, बाकी इसमें कोई गिरने की वजह नहीं है इस टाइम पे। तो आपको देखना है ये हाई एक सौ छः तक का मार चुका, तो पहला टारगेट 110 का, क्योंकि ये जो कैंडल है 110 तक की है, तो इस कैंडल को जैसे खबर खत्म करेगा इस कैंडल का, तो इस कैंडलों पर आएगा शेयर, इस कैंडल के बाद इस कैंडलों पर आएगा। तो 120 एक ये जो कैंडल है 119 तक की, 120 तक की है, तो इसलिए मेरा जो दूसरा टारगेट, तीसरा टारगेट है 119 का, पहला टारगेट 110 का, दूसरा टारगेट 115 का, तीसरा टारगेट 119 रुपये का। इन तीन टारगेट का बाय करिए, पैसे हो रखी है। देखिए वीकली चार्ट पे भी दिखा देता हूँ थोड़ा सा मैं आपको, तो वीकली चार्ट पे भी आप देखेंगे तो वीकली चार्ट पे देखिए किस तरह से इंडिकेशन दिख रहा है हमारे को, किस तरह से इन्वर्टेड हैमर कैंडल बनी हुई है। तो ये इंडिकेशन है अब बाइंग का। तो देखिए आरएसआई पे भी इंडिकेशन है हमारा 45 का अबव चल रहा है, एमएससीडी पे भी इंडिकेशन है, वीकली चार्ट पे भी, दोनों वीकली और डेली चार्ट पे भी इंडिकेशन दिख रहा है। तो हमारा क्या करना है, 96 का स्टॉप लॉस बाय करना है, पहला टारगेट 110 का, दूसरा टारगेट 115, तीसरा टारगेट एक सौ उन्नीस का, तीन टारगेट बाय करिए, पैसा होल्ड रखिए। अगर ये वीडियो आपका अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching this video.